देखिए, सबसे पहले हम आज ch 1 स्टार्ट करने वाले हैं, nature and significance of management. ठीक है, इसमें सबसे पहले हम डेफिनेशन पढ़ेंगे, मैनेजमेंट होता क्या है। देखिए, management is the process of working with and through others to effectively achieve organisation objective. यानी मैनेजमेंट का मतलब होता है कि हमें दूसरों से काम करवाना और इफ़ेक्टिवली अचीव करना अपना ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, जो भी हमारे संगठन का उद्देश्य है उसे हमें अचीव करना है, किससे? दूसरों से काम करवा कर, by efficiently using limited resources, और जितने भी हमारे रिसोर्सेज हैं उनका अच्छे से यूज़ करना इन द चेंजिंग एनवायरनमेंट में। ठीक है, यानी क्या मतलब होता है मैनेजमेंट का कि लोगों से काम करवाना और उनसे काम ऐसे करवाना कि हमारा ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाए विद इन लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ ही, मतलब लिमिटेड रिसोर्सेज भी हों और उसी में हम अपना ऑब्जेक्टिव अचीव कर लें। ठीक है, अब देखिए सेम वही है, management is a process of getting thing done with the aims of achieving goals. ठीक है, वही है, ऐसे ही चीज़ें करना या करवाना जिससे कि अचीव हो जाए हमारा ऑर्गेनाइजेशनल गोल। ठीक है, अब देखिए ये प्रोसेस होता है। सबसे पहले एक तो ये होता है प्रोसेस। प्रोसेस में क्या क्या आती है? Planning, organising, staffing, directing and controlling. मतलब मैनेजमेंट के पाँच प्रोसेस आते हैं। सबसे पहले आती है प्लानिंग, और नेक्स्ट आती है ऑर्गेनाइजिंग, फिर आती है स्टाफिंग, फिर आती है डायरेक्टिंग और फिर आती है कंट्रोलिंग। ये प्रोसेस आप अच्छे से लर्न कर लीजिएगा। नेक्स्ट आती है इफेक्टिवनेस। इसका मतलब है completing the right task to achieve the deputed goal, यानी उस टास्क को कंप्लीट करना जिससे कि हमारा गोल अचीव हो सके। और एफिशिएंसी का मतलब होता है, अब एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि जो इफेक्टिवनेस है उसमें सिर्फ हमें काम को पूरा करना है, चाहे कितनी भी कॉस्ट लगे, कितना भी टाइम लगे, लेकिन जो एफिशिएंसी होती है उसका मतलब होता है completion of task with minimum resources, यानी कंप्लीट करना है टास्क और रिसोर्सेज कम यूज़ करने हैं, कॉस्ट भी कम यूज़ करनी है। ठीक है, अब देखिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो हम इसे अच्छे से कर लेते हैं। इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी मैंने आपको पहले ही समझा दिया है कि, अ, जो इफेक्टिवनेस है उसका मतलब है completion of task on time, कि हमें कंप्लीट करना है टास्क टाइम पे, चाहे इसमें कितनी भी कॉस्ट आए और कुछ भी हो, हमें सिर्फ कंप्लीट करने से मतलब है। इसका मतलब है doing the right things and achieve the, uh, achieve and result on time. बस हमें टाइम पे कंप्लीट करना है टास्क, और मेन फोकस इसका होता है टाइम पे। समझ आ गया? इफेक्टिवनेस का मतलब होता है कि हमें किसी भी टास्क को टाइम पे कंप्लीट करना है, चाहे कितनी भी कॉस्ट आए। अब इसमें क्या होता है, कंप्लीशन ऑफ वर्क, यानी कंप्लीट करना है टास्क को but minimum cost and maximum profit, ये इसका ऑब्जेक्टिव होता है। मतलब इसमें भी हमें काम को कंप्लीट करना है लेकिन कॉस्ट कम आनी चाहिए और प्रॉफिट मैक्सिमम आना चाहिए।
और वही इफ़ेक्टिव मैन एफिशिएंट मैनर में काम को कंप्लीट करना है और कंप्लीट करना है टास्क को लीस्ट वेस्टेज में और टाइम में, ठीक है। और ये किस पे, इज़ ऑन कॉस्ट, जितनी कॉस्ट है उसी पर कंप्लीट करना है हमें टास्क को, ये नहीं ज़्यादा कॉस्ट पे कर दो। मतलब इसमें भी ये होता है कि कॉस्ट कम से कम यूज़ करनी है और रिसोर्सेज का भी कम से कम यूज़ करना है, टास्क को कंप्लीट करना है हमें अच्छे से, जिसमें रिसोर्सेज की वेस्टेज ना हो। तो आप समझ ही सकते हैं एफिशिएंसी ज़्यादा बेटर है, क्योंकि इफेक्टिवनेस में तो हमें बस टाइम पे कंप्लीट करना है, रिसोर्सेज वेस्ट हो रहे हैं हो रहे हैं, कुछ भी हो रहा है हो रहा है, लेकिन एफिशिएंसी में हमें काम को कंप्लीट करना है with minimum cost and maximum profit के साथ। ओके, आई होप आपको ये दोनों टॉपिक्स अच्छे से समझ आ गए होंगे, इफेक्टिवनेस, एफिशिएंसी और मैनेजमेंट भी आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट। अब देखिए मैनेजमेंट के बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ठीक है, हम इसमें एक एक कैरेक्टरिस्टिक्स को अच्छे से पढ़ेंगे। देखिए गोल ओरिएंटेड होता है, परवेसिव होता है, मल्टी डायमेंशनल होता है, कॉन्टिन्यूस प्रोसेस होता है, ग्रुप एक्टिविटी है, डायनामिक फंक्शन है, इनटेंजिबल फोर्स है, ठीक है। अब देखिए एक एक प्रोसेस को मैं आपको अच्छे से समझाऊंगी, ठीक है, प्लीज़ ध्यान से समझिएगा, ठीक है। देखिए मैनेजमेंट सबसे पहले क्या होता है, गोल ओरिएंटेड। गोल ओरिएंटेड का क्या मतलब होता है कि मैनेजमेंट इसलिए किया जाता है ताकि हम अचीव कर सकें अपना गोल, ठीक है गाइज। मतलब ऑब्वियसली अगर गोल ही नहीं होगा तो हम क्या किस लिए करेंगे कोई भी काम, तो मैनेजमेंट में अचीव किया जाता है गोल। उसके बाद है ऑल परवेसिव। ऑल परवेसिव का मतलब क्या हो गया कि मैनेजमेंट हर जगह पे होता है, ठीक है, मतलब एवरी प्लेस पे हम मैनेजमेंट देखेंगे, चाहे स्कूल हो, प्राइवेट कंपनीज हो, गवर्नमेंट स्कूल हो, गवर्नमेंट कंपनी हो, हर जगह पे एप्लीकेबल होता है और हर लेवल पे एप्लीकेबल होता है, ठीक है। गोल ओरिएंटेड का मतलब है कि एक गोल अचीव करते हैं हम मैनेजमेंट के थ्रू। ऑल परवेसिव का मतलब है हर लेवल पे, हर जगह पे मैनेजमेंट का यूज़ होता है, ठीक है। उसके बाद होता है मल्टी डायमेंशनल। मल्टी डायमेंशनल में आता है मैनेजमेंट ऑफ वर्क का होता है, मैनेजमेंट हम काम का भी करते हैं, मैनेजमेंट लोगों का भी करते हैं और मैनेजमेंट ऑपरेशन का भी करते हैं। ऑपरेशन यानी जो भी लोग प्रोसेस कर रहे हैं उसका भी हम मैनेजमेंट करते हैं, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है management is a continuous process. इसका मतलब है कि मैनेजमेंट जो है कॉन्टीन्यूअस होता है, लगातार चलता रहता है और हमेशा चलता ही रहता है, ये कभी ख़त्म नहीं होता, बार बार करना होता है। एक टास्क ख़त्म हुआ उसके बाद नेक्स्ट टास्क के लिए फिर से मैनेजमेंट करना है, ये चीज़ होती है। उसके बाद होता है मैनेजमेंट क्या है हमारी ग्रुप एक्टिविटी होती है, यानी कि ग्रुप में काम किया जाता है ऑर्गेनाइजेशन में, ना कि एक इंडिविजुअल व्यक्ति काम करके सब चीज़ें मैनेज कर सकता है। मैनेजमेंट जो है डायनामिक है। डायनामिक का मतलब है ये चेंज होता रहता है, जैसे जैसे एनवायरनमेंट चेंज होता है ना तो उसी हिसाब से मैनेजमेंट भी आपका चेंज होता रहता है।
और मैनेजमेंट क्या है? इनटेंजिबल फोर्स है। इनटेंजिबल फोर्स का मतलब होता है कि हम इसे देख नहीं सकते। आ, मतलब जो चीज़ें हम देख नहीं सकते उसे कहते हैं इनटेंजिबल। हम इसे सिर्फ फील कर सकते हैं। ठीक है गाइस, आई होप आपको समझ आ गया होगा। हमने एक एक टॉपिक्स बहुत अच्छे से समझ लिया है। अब एक बार मैं आपको इस पूरे टॉपिक की ना अच्छे से समरी बता देती हूँ, ठीक है, जितना हमने पढ़ा है। देखिए मैनेजमेंट क्या होता है? मैनेजमेंट का मतलब होता है कि दूसरों से काम करवाना, जिससे हम ऑर्गेनाइजेशन गोल अचीव कर सकें और विद लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ, ठीक है। उसके बाद मैनेजमेंट एक प्रोसेस होता है, उस प्रोसेस में कौन-कौन से फंक्शन आते हैं? प्लानिंग आता है, ऑर्गेनाइजिंग आता है, स्टाफिंग आता है, डायरेक्टिंग आता है, कंट्रोलिंग आता है, ठीक है गाइज। उसके बाद नेक्स्ट आता है इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी। ये तो हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है एक एक टॉपिक। इफेक्टिवनेस का मतलब होता है कि काम को हमें कंप्लीट करना है, चाहे कितना भी टाइम लगे, आ, मतलब सॉरी टाइम टाइम में कंप्लीट करना है काम को, चाहे कितनी भी कॉस्ट लगे, ठीक है। और एफिशिएंसी का मतलब होता है कि काम को कंप्लीट करना है लेकिन कम से कम कॉस्ट में और मिनिमम प्रॉफिट में। तो इफ़ेक्टिवनेस में सिर्फ टाइम देखा जाता है, जितने टाइम में भी बस काम को कंप्लीट करना। और एफिशिएंसी में हमें कॉस्ट को कम करके प्रॉफिट को ज़्यादा करके फिर काम को अच्छे से कंप्लीट करना है और रिसोर्सेज की वेस्टेज भी कम करनी है एफिशिएंसी में। यानी हमें जब भी हम करते हैं कोई भी गोल अचीव करने की कोशिश करते हैं तो हमें अपने मैनेजमेंट में दोनों चीज़ें रखनी चाहिए, इफ़ेक्टिवनेस भी और एफिशिएंसी भी। यानी काम को हमें टाइम पे भी कंप्लीट करना है और इसके अलावा हमें ऐसे कंप्लीट करना है कि कॉस्ट भी कम पड़े हमें, ठीक है गाइस। उसके बाद हम हमने कैरेक्टरिस्टिक्स देखे मैनेजमेंट के क्या-क्या होते हैं। गोल ओरिएंटेड होता है, यानी कोई ना कोई ऑब्जेक्टिव अचीव किया जाता है मैनेजमेंट में। परवेसिव होता है, यानी कि हर लेवल पे होता है, ठीक है, यानी हर जगह पे होता है, स्कूल में, प्राइवेट जगह, पब्लिक जगह, घर में, हर जगह पे। कॉन्टीन्यूअस का मतलब है कि हमेशा चलता रहता है। मल्टी डायमेंशनल अलग अलग मैनेजमेंट वर्क का भी होता है, मैनेजमेंट पीपल का भी होता है और ऑपरेशन का भी होता है। और नेक्स्ट है डायनामिक, यानी कि चेंज होता रहता है, एनवायरनमेंट जैसे जैसे चेंज हो रहा है आपका मैनेजमेंट भी चेंज होता रहेगा। और मैनेजमेंट एक इंटेंजिबल फोर्स है। इंटेंजिबल फोर्स का मतलब होता है कि हम इसे टच नहीं कर सकते, बस हम इसे फील कर सकते हैं। Okay guys, thank you so much. Video मैं शॉर्ट ही बनाऊंगी ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए, और धीरे धीरे करके हम वीडियो की टाइमिंग इंक्रीज़ करेंगे। और इसका इसका ये पार्ट वन है, नेक्स्ट पार्ट मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगी। Okay guys, thank you.